बताना आवाज वगैरह आ रही है कि नहीं? तो एक बार जरा जल्दी से बता दो आवाज वगैरह क्लियर है? <laughs> सर आज नहीं आएंगे 100%। एप्लीकेशन पे डला तो हुआ है फ्री मॉक टेस्ट, ठीक है। एप्लीकेशन खोलो, उस पर टेस्ट में जाओ, ठीक है। टेस्ट में ctet चुनो, ctet में 5 पड़े हुए हैं, देना चालू करो। चलिए, तो स्वागत है आप सभी का exampur teaching school पे, जहां पे आपकी आगामी परीक्षा, ठीक है, टेट की करवाई जा रही है तैयारी। तो एक बार जरा जल्दी से बता दे आवाज वगैरह क्लियर है कि नहीं, और सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि आपका बेसिकली, ठीक है, क्लास को स्टार्ट किया जा सके जल्दी से, ठीक है। और सभी को पता है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ओ अ अ अ अ अ अ ये अ अ अ, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? That is exam आ गया। चलो तो एक बार सभी लोग बोल दे जय हिंद जय भारत, ताकि आपका सेशन स्टार्ट किया जाए। और आपका केवीएस का Sanjeevani batch is already launch with TGT price on 50% 2499, KVS PRT price जिसमें आपको सब्जेक्ट और आपका बेसिकली जनरल पेपर दिया जा रहा है 1875 और 1249 केवीएस जनरल पेपर 2022, ठीक है, 1249 में, ठीक है। ये आपको 50% पे दिया जा रहा है और बैच की वैलिडिटी आपकी 1 साल की। चलिए तो एक बार जल्दी से जय हिंद जय भारत बोले ताकि आपका स्टार्ट कर दी जाए आज की क्लास। जय हिंद जय भारत। चलिए तो आज की क्लास का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वो ये है, आपसे जो पूछ रहा है that is, ठीक है, भगोरिया त्योहार, ठीक है, भगोरिया, ठीक है, भगोरिया त्योहार डैश राज्य में लोकप्रिय त्योहार है, ठीक है। बेसिकली लेके भग जाते हैं इसमें, इसलिए नाम पड़ा है क्या, लड़का लड़की एक दूसरे को देखते हैं और लेके भग जाते हैं, पसंद आती है तो नाम पड़ गया क्या, भगोरिया।
सर सुपर टेट ctet से बस निकाल सकते हैं, थोड़ा बहुत अलग रहता है। सुपर टेट में थोड़ा आपको करंट अफेयर्स वगैरह पढ़ना पड़ता है, ctet में करंट अफेयर्स वगैरह नहीं पड़ता। चलिए वेरी गुड। ब्लड ग्रुप समझा दीजिए, अभी समझा देंगे थोड़ी देर में, ठीक है। तो answer to this question will be Madhya Pradesh का आपका फेमस त्योहार है, that is आपका भगौरिया, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is, ठीक है, चिराव के अलावा मिजोरम लोगों का प्रसिद्ध नृत्य है, that is चैलम, जतार, भांगड़ा या मटकी। जतारा, नॉट जतारा, ठीक है। तो चिराव के अलावा, ठीक है, आपका मिजोरम लोगों का फेमस नृत्य है, ठीक है, that is कहाँ भाग जाते हैं सर, मतलब जहां पे भी कोरोना दौड़ रहा है, एग्जाम होगा क्या? बिल्कुल होगा, एग्जाम तो होगा, टेंशन मत लो। कोई औड़े कोई दौड़े उसकी टेंशन मत लो, कोरोना आए उसकी टेंशन मत लो, एग्जाम तो होके रहेगा। नकाब लगा के देना बिल्कुल ऐसे। तो फर्स्ट का क्या है, सेकंड का, थर्ड का, तो very good. The answer to this question will be, ठीक है, चेलम, ठीक है, चेलम और चिराव ये आपके बेसिकली फेमस डांस है। अच्छा, इन दोनों में से किसे बैम्बू डांस बोला जाता है? इन दोनों में से किसे बैम्बू डांस बोला जाता है, किसे बांस का डांस बोला जाता है? बैम्बू डांस किसे बोलते हैं? बैम्बू डांस, बांस वाला। सर आप मेरे को गुड इवनिंग नहीं बोले, आए ए लाली मेरे को गुड इवनिंग नहीं बोले, तुम ही तो हो प्रधानमंत्री मोदी के बाद जो हर जगह छाई हुई हो सोशल मीडिया पे भी, ठीक है। तो answer to this question will be bamboo dance बोला जाता है चिराग को, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is, निम्नलिखित में से कौन मेघालय का एक नृत्य रूप है? लाहो, चिराग, दलखाई, रंगमा। तो मेघालय का आपका नृत्य है कौन सा है? चिराग डांस मेघालय नहीं, चिराग डांस मेघालय का नहीं है, मिजोरम का, मिजो। चलो तो very good, answer to this question will be Meghalaya का डांस आपका कौन सा है? लाहो। चिराग आपका किसका है? मिजोरम का है। दलखाई, नूखाई, ये सारी चीज अगर पूछे जाए जहां पे खाई लगाओ, उड़ीसा लगा देना, ठीक है। और रंगमा आपका बेसिकली नागालैंड, नागास का फेमस वॉर डांस रंगमा, ठीक है, ठीक है, आदिवासी आवाज में करते हैं। मसालों का एक समूह जिसका प्रत्येक सदस्य केरल में उगाया जाता है। काली मिर्च, हल्दी, तेजपत्ता, तेजपत्ता, काली मिर्च, इलायची, जीरा, लाल मिर्च, तेजपत्ता, जीरा, काली मिर्च, इलायची।
सर यूपी टेट क्लियर नहीं हो रहा, ctet क्लियर हो जाएगा। हाँ, ctet इजी रहता है यूपी टेट के कंपैरिजन में। सर जी नमस्ते नमस्ते। चलो very good, answer to this question will be, ठीक है, तेज पत्ता, काली मिर्च और इलायची, ये सारे समूह आपके कहाँ उगाए जाते हैं, ठीक है, that is Kerala में। अच्छा, केरल में और कौन कौन से पेड़ देखने को मिलते हैं अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी? एनसीईआरटी के अनुसार केरल में और कौन कौन से पेड़, कौन कौन से पौधे देखने को मिलते हैं, ठीक है, एनसीईआरटी अनुसार केरल में कौन से पौधे देखने को मिलते हैं? टेपियोका, टेपियोका पर पेड़ नहीं होता, कसावा होता है, ठीक है, कसावा के ब्रैकेट में लिख देना टेपियोका, ठीक है। और इसके अलावा कोकोनट, वेरी गुड, नारियल का। और कोई नारियल के अलावा? कसावा हो गया, नारियल हो गया, और जल्दी जल्दी बताओ, ठीक है, वेरी गुड, बनाना, केला, ठीक है, और पपाया, पपीता, और जैकफ्रूट, कटहल। तो ये सारे आपके बेसिकली एनसीईआरटी में बताए गए पेड़ हैं जो कि आपका कहां देखने को मिलते हैं, केरल में देखने को मिलते हैं। कौन कौन से, ठीक है, कसावा, ठीक है, नारियल, केला, पपीता और कटहल, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is, ठीक है, आपका एक तरफ बंगाल की खाड़ी वाले तीन राज्यों का समूह, देखो ये आपका बंगाल की खाड़ी है, ये आपका अरब सागर है, ठीक है, तो कौन सा उस साइड पड़ेगा? आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, ओडिशा, केरल, तमिलनाडु, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, बताओ, ठीक है। तो इस साइड क्या है आपका? अरब सागर है, ठीक है, इस साइड क्या है आपका? बंगाल की खाड़ी, ठीक है। तो थोड़ा सा अगर लॉजिक लगाओगे, देखो महाराष्ट्र कहीं इस साइड में पड़ता है, ठीक है, तो ये तो नहीं होगा, है ना। उड़ीसा, केरल, तमिलनाडु, ठीक है, केरल आपका इस साइड में पड़ता है, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। केरल, इसमें भी केरल है, तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ठीक है। उड़ीसा आपका इस तरफ में कहीं, आंध्र प्रदेश आपका इस तरफ है कहीं, तमिलनाडु कहीं इस तरफ में, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? C will be the right answer, very good, C will be the right answer, C इसका सही जवाब है, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, इवन तेलंगाना, ठीक है। चलो नेक्स्ट थिंग is, अगला क्वेश्चन ये देखिए, ये आंध्र प्रदेश ये रहा, उड़ीसा ये रहा, ठीक है, ये आपका तमिलनाडु है और तेलंगाना ये वाला पार्ट तेलंगाना का है, ठीक है, पुराना नक्शा नया नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is, निम्नलिखित में से कौन सा सांप नहीं पाया जाता भारत में, ठीक है, रसल का सांप, ठीक है, स्व स्केल्ड वाइपर, रॉक अजगर या खड़खड़ सांप।
सर मैप एक बार समझा दीजिए मुझे, मैप के क्वेश्चन नहीं आते, तो कल अपन मैप की स्पेशल क्लास कर लेते, मैप ही मैप करेंगे, ठीक है। सर मेरा भी प्रणाम स्वीकार करिए, कर लिया। चलिए, तो भारत में आपका कौन सा सांप नहीं देखने को मिलता? भारत में आपका खड़खड़ सांप नहीं देखने को मिलता, ठीक है। ये खड़खड़ सांप आपका कहाँ की स्पीशीज है? अमेरिकन स्पीशीज है, अमेरिकन स्पीशीज है, अमेरिका, अमेरिका, ठीक है, अमेरिका की स्पीशीज है, ठीक है। आपका दुनिया का सबसे तेज सांप कौन है? दुनिया का सबसे तेज, सबसे तेज, सबसे तेज सांप कौन सा है? दुनिया का सबसे फास्टेस्ट स्नेक कौन सा है? दुनिया का सबसे तेज सांप कौन सा है? Very good. तो दुनिया का सबसे तेज सांप कौन सा है आपका? Very good, black mamba. और ब्लैक माम्बा कहां देखने को मिलते हैं? ऑस्ट्रेलिया में, यूएसए में। कहां देखने को मिलते हैं? ऑस्ट्रेलिया में, यूएसए में, रशिया में, या फिर आपका कनाडा में। कहां देखने को मिलते हैं? Australia, USA, Russia, Canada. कहां देखते हैं ब्लैक माम्बा को? काला नाग नहीं बेटा, काला नाग नहीं, करिया सांप, ठीक है। Very good, very good, very good. Black mamba कहां देखने को मिलता है? ऑस्ट्रेलिया में, शाबाश, ठीक है। तो याद रखना ब्लैक माम्बा आपका अफ्रीकन स्पीसीज है, मेरे भाइयों के साथ रहता है, मैं और मेरे भाई, ठीक है। तो your brother, your sister, don't you know that the black mamba is the African species? It belongs to the continent Africa. We all are faster, longer and sharper and harder as well. So you all are wrong. Desert में होता नहीं होता desert, because Africa, African continent में डेंस फॉरेस्ट के अंदर देखने को मिलता। तुम सब गलत। चलो, पश्मीना किस्म की ऊन किस जानवर से प्राप्त की जाती है? भेड़, ऊंट, बकरी, एल्पाका। ठीक है, तो पश्मीना आपकी किस जानवर से प्राप्त होती है? सर 29 दिसंबर को नोएडा सेक्टर 62 में मिलने आ रहा हूं, बिल्कुल आ जाना, ठीक है। तो वेरी गुड। तो पश्मीना ऊन किससे पाई जाती है? ठीक है, बकरी से पाई जाती है। अच्छा, इन चारों में से किससे ऊन नहीं मिलती? इन चारों में से किससे ऊन प्राप्त नहीं होती है? इन चारों में से किससे ऊन प्राप्त नहीं होती है? इन चारों में से किससे ऊन प्राप्त नहीं होती है? वेरी गुड, वेरी गुड, बकरी से मिलती है। और बकरी आपकी, इन पश्मीना को, इन बकरियों को हम बोलते हैं क्या? कश्मीरी गोट।
ठीक है, और ये आपकी चांगपा का खजाना भी बोली जाती है, ट्रेजर ऑफ चांगपास भी बोली जाती है, ठीक है, इसको हम चांगपा का खजाना भी बोलते हैं, ठीक है। तो इन चारों में से किससे आपका प्राप्त नहीं होती है, ठीक है, very good very good very good, answer to this question will be, इससे भी मिलती है, इससे भी मिलती है, इससे भी मिलती है, इससे भी मिलती है, नाच गलत हो गया नाच, ठीक है। तो ऊन कहां कहां से मिलती है? भेड़ से मिलती है, ऊंट से मिलती है, ठीक है, आपका बकरी से मिलती है, ठीक है, एल्पाका से मिलती है, लामा से मिलती है, ठीक है, और बस इन्हीं से मिलती है, और क्या, और खरगोश से मिलती है। तो इन सब जगह से आपकी ऊन प्राप्त होती है, ठीक है, क्लियर है? गलत हो गया नाच इसी बात पे, हिल हिल के नाच नाच, हिल हिल के नाच, ठीक है। तो इन सभी जगह से आपका ऊन प्राप्त होती है, ठीक है, is that clear? चलिए नेक्स्ट थिंग is, Rajya Sabha के सदस्यों को कौन मनोनीत करता है, ठीक है, राज्यसभा के सदस्यों को कौन मनोनीत करता है? उपराष्ट्रपति, अध्यक्ष, प्रधानमंत्री या भारत के मुख्य न्यायाधीश? प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति, अध्यक्ष नहीं राष्ट्रपति बोलो। एल्पाका नहीं देखा तुम लोगों ने? ये एल्पाका नहीं देखा, रुको, एल्पाका कोई भी बहुत सारे जानवर है जिनसे ऊन देखने को मिलती है। कहाँ है एल्पाका? एल्पाका ये है एल्पाका। ये मत बोलना सर ये तो भेड़ है, भेड़ नहीं है, एल्पाका है। चलो, तो इनमें से आपका राज्यसभा के सदस्यों को कौन मनोनीत करता है? Very good very good. Rajya Sabha के सदस्यों को जो आपके 12 मेंबर्स होते हैं, जो अलग अलग क्षेत्र से होते हैं, वो मनोनीत किए जाते हैं किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। तो B will be the right answer. कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे नजदीक है? रवि, अल्फा सेंचुरी, ध्रुव तारा या चित्रा? तो कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे नजदीक है? पृथ्वी के सबसे नजदीक तारा, ये तारा वो तारा हर तारा, ऊंट दिखाइए ही, चल ऊंट दिखाइए। चलिए, तो answer to this question will be, हमारी पृथ्वी के सबसे नजदीक तारा जो है वो है हमारा सूरज, ठीक है। हमारे अर्थ के क्लोजेस्ट में जो तारा है वो आपका कौन सा है? सूरज है। जो प्रॉक्सिमा सेंचुरी है वो सूरज से 4.3 लाइट ईयर की दूरी पे है, ठीक है।
4.3 लाइट ईयर की दूरी पे। लाइट ईयर क्या होता है कि एक साल में लाइट जितना डिस्टेंस ट्रेवल करती है, जो कि आपका नियर अबाउट 150 करोड़ किलोमीटर होता है, ठीक है, that is light year, ठीक है। अक्षांश और देशांतर दोनों ध्रुवों से गुजरते हैं, ठीक है, भूमध्य रेखा के समांतर दौड़ते, एक दूसरे के समानांतर दौड़ते या एक दूसरे के लंबवत दौड़ते। ये रवि क्यों लिखे, सन क्यों नहीं लिखे? हिंदी में सन लिखा, सन कैसे लिख दोगे, हिंदी में तो रवि होती है। चित्रा क्या है? चित्रा बेटा आपका कॉन्स्टलेशन है, नक्षत्र है। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? टेंथ का, टेंथ का, टेंथ का, हाँ जी हाँ जी भाई, टेंथ का, टेंथ का, टेंथ का क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा? जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, भूमध्य रेखा के समांतर दौड़ती है। अरे गधेड़ो, ये पृथ्वी है, ये इमेजिनरी लाइन भूमध्य रेखा है, ठीक है, इसमें जो लंबवत जाएगी, ठीक है, वो कौन सी जाएगी बेसिकली, ये क्या है, ये लॉन्जिट्यूड है, क्योंकि लंबे में आ रही है, लंबा मतलब लॉन्च, और ये जो जा रही है ये क्या है, लैटिट्यूड है, तो ये अक्षांश है, वो देशांश है, तो ये एक दूसरे को काट रही है ना 90 डिग्री पे, तो पैरेलल वो परपेंडिकुलर दौड़ रही है। तो answer to this question will be D will be the right answer. Next thing is, Bharat के किस राज्य में देश के पहले कार्बन डाइऑक्साइड मापन एक्सचेंज टावर, ठीक है, carbon dioxide measurement exchange tower की स्थापना की गई? उत्तराखंड, केरल, गुजरात या महाराष्ट्र? बताओ जल्दी, बताओ जल्दी। क्या बात है प्रेम, प्रेम तो आजकल छारिया गुरु, वेरी गुड बेटा, ठीक है, तो A will be the right answer, ठीक है। तो उत्तराखंड में आपका पहला, भारत का पहला carbon dioxide measurement exchange tower स्थापित किया गया है। A will be the right answer. ठंडे रेगिस्तान बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? Cold desert biosphere reserve is located in state Sikkim, Himachal Pradesh, Arunachal Pradesh, Jammu and Kashmir. Sir अंश भी आ गया, अंश भी आ गए, आप तो महाराष्ट्र बताए थे, तुमको ही तो फोन लगाए थे। तो बताओ कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ है? वेरी गुड, वेरी गुड बेटा, very good, don't do just chill. Answer to this question will be B, Himachal Pradesh. <laughs> क्या लिखा है? Cold desert biosphere reserve. Biosphere reserve Bharat में टोटल कितने हैं? 18। ये तो नहीं पूछा कोल्ड डेजर्ट कहाँ है, ठीक है, तो कोल्ड डेजर्ट अगर पूछा होता तब आप लगाते लेह लद्दाख, जो कि अब जम्मू कश्मीर से अलग हो गया, ठीक है। पूछ रहे हैं का बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है, तो कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व आपका कहां पे है? That is answer to this question will be B, B will be the right answer. चलो नेक्स्ट थिंग is, ठीक है, टिड्डा घास खाता है, खरगोश टिड्डी खाता है, लोमड़ी खरगोश को खाती है। दी गई खाद्य श्रृंखला में टिड्डे की स्थिति क्या है? ठीक है, तो लोकस्ट है, लोकस्ट को खा रहे कौन? रैबिट, और रैबिट को खा रहे कौन? फॉक्स। तो आपसे पूछ रहे हैं कि भाई दी गई खाद्य श्रृंखला में इस टिड्डे की क्या स्थिति होगी, ठीक है, primary producer, primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer. 13th का ए। बहुत बढ़िया बेटा, ये
खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़।
सर तोड़ ही दो इनको बुला के एक बार, ठीक है। चलो, the answer to this question will be B, B will be the right answer. देखो प्रोड्यूसर्स तो हो ही नहीं सकते, प्रोड्यूसर्स किसकी रहती है प्लेस हमेशा? पौधों की। और ई का है, ई तुम्हारी तरह जानवर है, जंतु है, ठीक है, ई तुम्हारी तरह का है, जानवर है, जंतु है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? जानवर। कई बार पापा बोलते हैं ना क्या जानवर जैसी हरकतें लगा रही है, तो बुरे मानने वाली बात नहीं है, हम सब भी का जानवर, बट ये मत बोलना आप भी तो जानवर हो, फिर तुम्हें असली जानवर दिख जाएगा, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है बी, प्राइमरी कंज्यूमर। रैबिट हो जाएगा सेकेंडरी, फॉक्स हो जाएगा टर्शियरी। चल नेक्स्ट थिंग is, जो जानवर रात में जागता है वह किस रंग की वस्तुओं को देखते हैं? हरा, लाल, सभी, ब्लैक एंड व्हाइट। जो रात में देखते हैं, बेटा मैं नहीं, मैं इंसान हूं, इंसान नहीं जानवर हो सब। Very good very good very good very good, ठीक है। तो चाहे रात में देखे चाहे सुबह में देखे, कौन सा रंग दिखेगा? ब्लैक एंड व्हाइट, ठीक है, क्योंकि इनके पास नहीं है ए, रेटाइना नहीं है इनके पास, ठीक है, बी इनके पास आइरिस नहीं है, ठीक है, सी इनके पास रॉड्स नहीं है, डी इनके पास कोन्स नहीं है, ई इनके पास आंखें नहीं है। क्यों नहीं देख सकते ये रंग? जो जानवर आपका रात में जागे चाहे दिन में जागे, वो रंग क्यों नहीं देख सकता? क्योंकि उसके पास रेटाइना नहीं है, क्योंकि उसके पास आइरिस नहीं है, क्योंकि उसके पास रॉड्स नहीं है, कोन्स नहीं है, आंखें नहीं है। क्या नहीं है?
तो very good very good very good, eyes नहीं है, बहुत बढ़िया। ये है बालाजी मेरे लाल, वो नहीं बालाजी। जानवर तो ऐसे है ना, जाने वालो जरा, मतलब कुत्ते ऐसे बोल लेंगे, how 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 how, ऐसे ही करेंगे ना दुष्ट। ठीक है, तो कलर नहीं दिख रहा उन्हें, क्यों नहीं दिख रहा? ठीक है, because उनके पास आपकी क्या नहीं है, एक कोशिका नहीं है जो कि कलर देखने का काम करती है। तो कहां गई? तो सी से कल पिटे जाएगा तू, तो सी से कोन और सी से कलर। ठीक है, तो कलर देखने का काम कौन करता है? ठीक है, that is cones. Sir सारे एनिमल्स देखते हैं क्या? बेटा तीन ही ऐसे जानवर है जो कि सारे रंग देख सकते हैं, तीन जानवर, ठीक है, जो कि सारे रंग, ऑल 7 कलर। कितने रंग होते हैं? 7। ये तीन है, तुम्हारा छुटका भैया बंदर, ठीक है, तुम ह्यूमन, ठीक है, और तुम्हारा बड़का भैया that is वानर। इन सबको 7 रंग दिखते हैं, बाकी सबको, ठीक है, ब्लैक एंड व्हाइट दिखता है। बर्ड्स को 5 या 6 रंग दिखते हैं। पैरट कौन सा कलर देख सकता है? पैरट 4 कलर देखती है। चलो नेक्स्ट थिंग is, ELISA परीक्षण का इस्तेमाल किस बीमारी का पता लगाने के लिए किया जाता है? Malaria, cholera, AIDS, tuberculosis. ये इस बार ctet में पूछा है। आज तो आपने कुत्ते को भी पीछे छोड़ दिया। <laughs> सर बंदर और बानर अलग होते हैं, जिनके पास पूंछ होती है वो बंदर होते हैं, जिनके पास पूंछ नहीं है वो बानर होते हैं। अब तुम कहोगे हमारे पे तो पूंछ नहीं है तो हमका बानर नहीं, तुम बीच की भैया हो उसकी, मनुष्य बोली गई हो। ठीक है, तो very good, answer to this question will be, ठीक है, एलाइसा परीक्षण, ठीक है, किसके लिए होता है? एड्स के लिए होता है। अगर ऑप्शन में एलाइसा नहीं मिले तो फर्स्ट आपको ढूंढना है क्या? वेस्टर्न ब्लॉट, इससे भी एड्स का डिटेक्ट होता है, वेस्टर्न ब्लॉट। ये नहीं मिले तो ढूंढो कौन? रिया को ढूंढो। ओ रिया ओ रिया रिया तुम साथ नहीं। और ये भी नहीं मिले तो क्या ढूंढो? CD4 परीक्षण। इन सारे परीक्षणों से आपका डिटेक्ट किया जा सकता है किसे? एड्स को। सर आउल के पास तो आईज होती है, हाँ तो, अरे ओ मेरी लाली, आंखें, जो आंखें हैं वो बेसिकली आपका लोगों को देखने के लिए बनी हुई है ना, ठीक। अब बात होती है कलर। कलर कब बनता है? जब होती है लाइट, है ना। कलर कब बनता है? जब होती है क्या है? लाइट। कभी अमावस्या की रात में बाहर निकालना घर के, ठीक है, और एकदम से जब लाइट चली जाती है तो क्या दिखता है? अंधेरा दिखता है, कलर नहीं दिख रहा होता ना। तो जब लाइट होगी नहीं रात में तो कलर कैसे देख लोगे? टीचर तो सभ्यता का प्रतीक होता है, संतोषी गुर्जर ऐसे बोलते हुए, ठीक है। आप कैसे टीचर हो, आप सभ्यता का प्रतीक नहीं है। हाँ भैया नहीं, कौन दिक्कत है? एक डिसलाइक का बटन है, ऐसे दबाओ, जाओ। चलो नेक्स्ट थिंग is, निम्नलिखित में से कौन उत्सर्जन प्रणाली एक्सक्रीटरी सिस्टम का हिस्सा नहीं है? पिछली बार पूछा गया आपसे ctet. सर आपके पास कितनी आंखें हैं? मेरी आंखें मेरे चश्मे हैं। सर जी पीसीआर से पता कर सकते हैं एड्स? ओ दुष्ट, पीसीआर एम्पलीफिकेशन के लिए होता है डीएनए के, एड्स कैसे पता कर लोगी? सर आपके हेयर नेचुरल है, डाई करते हो? अभी तक डाई नहीं है भाई, बीच में सफेद बाल है हमारे, उम्र हो रही है अब, होने दो सफेद बाल, कौन सी बहुत दिक्कत की बात। चलो तो answer to this question will be, देखो आईज आपका कोई उत्सर्जी अंग नहीं है। आईज आपके किसके लिए दिए गई है? आंखें आपको देखने के लिए दी गई है, ठीक है। इस आंखों से आप क्या करते हो? देखते हो, ठीक है, और कुछ तो नहीं करते ना, ठीक है, या तो ताड़ लेते हो, इतनी सुंदर <laughs> ठीक है। स्किन आपका पसीना निकालती है, बॉडी की हीट भी रेगुलेट करती है, फेफड़े आपके कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं, गुर्दे आपका टॉयलेट बाहर निकालता है। तो ये सारे एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, आंख आपका कोई एक्सक्रीटरी ऑर्गन नहीं है। एनसीईआरटी की ईवीएस पाठ्य पुस्तक की सुनीता इन स्पेस किस पर आधारित है? रोजमर्रा की चुनौतियां, वास्तविक जीवन की घटनाएं, वास्तविक लोग और उनके अनुभव, वास्तविक स्थान, ठीक है। और हमको एक चीज समझ में नहीं आती यार, मेरे को एक चीज बताओ, आधे लोग जो तुम में से ज्ञान देने आते हैं, आप टीचर की परिकाष्ठा को ऊपर कर गए हो, ठीक है, ऐसे नहीं पढ़ाया जाता, इतना ज्ञान काय को पेल लो भाई, तैयारी कर लो जाके, ठीक है। हमको एग्जाम नहीं देना, एग्जाम तुम लोगों को देना है, ठीक है। टीचर की परिकाष्ठा हमको नहीं पढ़ाना आता, बाल चिपका के झोला लगा के बच्चा ए फॉर एप्पल होता है, मेरे लिए ए फॉर अंगूर भी होता है, क्या कर लोगे? ए से मेरे लिए एग्रीकल्चर भी होता है, नहीं सिखाना मेरे को ए फॉर एप्पल, ए से एंट सिखाऊंगा, कुछ कर लोगे मेरा? ठीक है, तो बताओ, तो answer to this question will be very good, C will be the right answer. ठीक है, यहां पे जो स्टोरी थी सुनीता विलियम की थी, और सुनीता विलियम के स्पेस में क्या रहे थे, अपने अनुभव रहे थे, एक्सपीरियंस रहे थे, ठीक है, वो उसकी थी, तो C will be the right answer. Next thing is, वह ग्रह जो हमारे सौरमंडल में पृथ्वी से छोटा है, तो पृथ्वी से छोटा कौन सा ग्रह है? सर एड्स कैसे होता है? बेटा किसी भी संक्रमित व्यक्ति से किसी असंक्रमित व्यक्ति को हो सकता है, नंबर 1, ठीक है, ड्यूरिंग सेक्सुअल इंटरकोर्स, ठीक है, सहवास के समय, ठीक है, जैसे कि अगर मुझे एड्स है, ठीक है, और मेरे साथ कोई सहवास कर ले, चटक जाएगा। नंबर 2, ठीक है, अगर मैं औरत होती और अपने बच्चे को दूध पिलाती, चटक जाएगा। नंबर 3, अगर मैं अपना दाढ़ी वगैरह बनवाने लगा, मेरा खून कट लग गया किस पे, ब्लेड पे, और वही कट तुम्हारे ऊपर लग गया, चटक जाओगे। नंबर 4, अगर तुम मेरे से खून ले सकते हो तो ले लो, चटक जाओगे, ठीक है। और in some researches it is said that कि जो वेट किसिंग होती है, ठीक है, there may be a chance, not surety, कुछ कुछ केस में होती है, ठीक है। और मेरे को एड्स है, ये केवल एग्जाम्पल था, किसी दिन क्लास लेने नहीं आऊं तो ये मत बोलना वो मास्टर चला गया, बेचारे को एड्स था, बहुत बुरी मौत मरा, ठीक है। Is that clear? चलो तो वेरी गुड। तो हमारी पृथ्वी से छोटा ग्रह कौन सा है? That is answer to this question will be Mangal, ठीक है, तो A will be the right answer, ठीक है, ए इसका सही जवाब। नेक्स्ट थिंग is, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा जड़ नोड्यूल नहीं बनाता है जिसमें नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होते हैं? तो कौन सा पौधा नहीं बनाता, बताओ? मरकरी नहीं, अरे दिक्कत तो यही है ना, चार जगह घूम के आते हो, ठीक है, और फिर बात करते हो कि ये मास्टर ऐसा वो मास्टर ऐसा, पढ़ने में तो ध्यान है नहीं। लिखा हुआ है पृथ्वी से छोटा कौन सा है और तुम बता रहे हो सबसे छोटा कौन सा। ये आंख है ना, आंख है, इनको गाड़ के पढ़ के क्वेश्चन पढ़ना है ctet में, वरना मजे ले जाएगा पेपर, फिर बाहर निकल के करेगा <laughs> सबसे छोटा पूछा था, हम तो लगाया है पृथ्वी से छोटा। तो बताओ इनमें से किसमें आपकी बेसिकली नहीं बनेगी क्या गांठदार जड़?
तो वेरी गुड, ठीक है। तो मीठे मटर में बनेगी, उद्यान मटर में बनेगी, मूंगफली में बनेगी, तुलसी में नहीं बनेगी। तुलसी में क्यों नहीं बनेगी? Because Tulsi is not a legume, दलहन में नहीं आती है, और ये आपकी गांठदार जड़ दलहन में ही देखने को मिलती है, दलहन में नहीं आती है, ठीक है, तो दलहन में नहीं आती है। चलिए, पत्ती में शिराओं और शिराओं की व्यवस्था कहलाती है पटल, शिरा विन्यास, मध्य शिरा या वरंत। ठीक है, तो पत्ती में शिरा और शिरा के आपके शिरा विन्यास, ठीक है, क्या कहे जाते हैं, इनके अरेंजमेंट को क्या कहते हैं? ठीक है, तो very good, answer to this question will be, ठीक है, पत्ती में शिरा और शिराओं के अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं? शिरा विन्यास कहते हैं। ये शिरा विन्यास दो प्रकार के होते हैं, एक होता है जालीदार, ठीक है, that is reticulate, ठीक है, और एक होता है, इस बार पेपर 1 में पूछा गया है ये रेटिकुलेट फैटिकुलेट, ध्यान रखना, एक होता है आपका कौन सा, समांतर, ठीक है, that is parallel. कायदे से पेपर 2 की चीज है, बट इस बार पूछे गए। तो जालीदार जो है ये आपका द्विबीजपत्रियों में मिलता है, डाइकॉट में मिलता है, द्विबीजपत्री में, और जो आपका ये है ये मोनोकॉट में मिलता है, एक बीजपत्री में मिलता है, ठीक है। क्या होता है एक बीजपत्री, द्विबीजपत्री, जिसके बीज दो भाग में बढ़ जाए, जैसे बादाम, जैसे काजू, जैसे चना, जैसे दालें, ठीक है, जैसे क्या, जैसे क्या और क्या बताऊं, ठीक है, मटर, ठीक है, तो ये सब बट रहे दो भागों में, ये द्विबीजपत्री है। जैसे चावल, जैसे गेहूं, जैसे राई, जैसे जीरा, ये नहीं बांट रहे दो भागों में, ये एक बीजपत्री है, ठीक है, तो that is द्विबीजपत्री, एक बीजपत्री, ठीक है, तो second will be the right answer. Next thing is, ठीक है, तनु आयोडीन विलयन के साथ स्टार्च की उपस्थिति के लिए परीक्षण के लिए निम्न में से कौन सा रंग देता है? तो कौन सा रंग देता भाई? तो कौन सा रंग देता? नीला काला, नीला बैंगनी, नीला नारंगी, नीला हरा। वेरी गुड, तो कौन सा देता है? नीला काला रंग देता है, ठीक है, अगर स्टार्च उपस्थित हो तो। अब देखो, जब इस क्वेश्चन को करो, तो देख लेना कहीं स्टार्च के साथ सलाइवा तो नहीं मिला दिया। अगर इसमें लार मिला दिया, जैसे कि तुमने चावल लिए हैं, तुमने क्या किया, एक परख नली ली, इसमें चावल का पेस्ट मिला के डाल दिया, ठीक है, फिर इसमें तुमने इस चावल की पेस्ट के साथ पानी मिला दिया, ठीक है, ये पानी है, ठीक है, और फिर तुमने इसमें थूक और मिला दिया, यहां से तुमने मुंह बनाया और ये पीक मार दी इसके अंदर, है ना, तो थूक और दिया इसके अंदर, तो यहां ये थूक आ गया, ठीक है। तब आयोडीन टेस्ट में, ठीक है, कलरलेस आएगा, ठीक है, रंगहीन आएगा, क्योंकि थूक मिलाने से स्टार्च टूट जाएगा और जब तक स्टार्च नहीं होगा तब तक ये टेस्ट पॉजिटिव नहीं आएगा। Is that clear? याद रखना, थूक मिलाने से आपका कलरलेस होगा। क्लियर है? छीका कर रही है, कंसेप्ट बता रहा हूं। विडाल टेस्ट क्या होता है बेटा? टाइफाइड के लिए होता है, ठीक है। पहचाने की निम्नलिखित में से किस राज्य में एक तरफ समुद्र है? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा। गुजरात, मध्य प्रदेश, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा। है ये तो बाबरे हो गए। अच्छा सही तो है, सही है, सही। गुजरात, मध्य प्रदेश, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल और झारखंड। तो कहां पे आपका बेसिकली एक साइड में क्या मिलेंगे? Very good, very good, very good. Answer to this question will be, देखो सीधा सा लॉजिक, मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश के पास में सी नहीं है, मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश के पास में सी नहीं, इसमें भी सी है, इसमें भी सी है, बट the thing is यहां पे आपके क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? राज्य पूछा गया है, और आपको पता है अंडमान और निकोबार राज्य नहीं होता, ये आपका केंद्र शासित प्रदेश होते हैं, तो B will be the right answer. जितने लोग ए लगा रहे हैं, पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ा, बस लगा दिया समुद्र पढ़ के, ठीक है, तो B will be the right answer. B इसका क्या है? सही जवाब है। ए लगाने वालों नाच लो थोड़ा। अरे बी गधो, अंडमान निकोबार द्वीप समूह कब से राज्यों में आ गया? राज्य पूछ रहा है, स्टेट साफ लिखा, यूनियन टेरिटरी कहां लिखा? चलो नेक्स्ट थिंग is, harvest त्योहार खुशी और उल्लास के प्रमुख अवसर है, सही कथनों की पहचान करें। उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश तिल संक्रांति बनाते हैं, अच्छा। झारखंड पोंगल बनाते हैं, तमिलनाडु नवाना बनाता है, अच्छा। गुजरात लोहड़ी बनाते हैं, केरल ओनम बनाता है, अच्छा। महाराष्ट्र गुड़ी पड़वा बनाता है, असम बिहू बनाता है, पश्चिम बंगाल नवाना बनाता है। कौन कौन से इसमें सत्य कथन है? सत्य कथन कौन कौन से? चलो वेरी गुड। तो देखो एक तो ये सही है और एक आपका ये सही है। झारखंड पोंगल नहीं बनाता, गुजरात लोहड़ी नहीं बनाता, तो ए और डी सही है, तो B will be the B will be the right answer. B इसका क्या है? सही जवाब है। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपसे वो पूछ रहा है कि वलसाड शहर हैदराबाद तेलंगाना राज्य से किस दिशा में पड़ेगा? देखो सपोज करो ये बोर्ड अपना नक्शा है, सपोज करो, ठीक है, आपको पता है वलसाड कहाँ है? गुजरात में। गुजरात इस साइड है, ये रहा गुजरात, ठीक है। तेलंगाना किस साइड है? तेलंगाना आपका इस साइड में है कहीं पे, ये रहा तेलंगाना, ठीक है। अब वो आपसे बोल रहा है कि तेलंगाना राज्य से किस दिशा में पड़ेगा, ये डायरेक्शन कौन सी है, ये डायरेक्शन कौन सी है, उसी दिशा में पड़ेगा, ठीक है। तो कौन सी डायरेक्शन में पड़ेगा, ये डायरेक्शन कौन सी आएगी? That is north west. और नॉर्थ वेस्ट कहां है? उत्तर पश्चिम। D will be the right answer, D will be the right answer, ठीक है। चलो नेक्स्ट थिंग is अगला क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन पानी के बारे में सही कथन नहीं है? जल एक सर्वाधिक विलायक है, वेरी गुड। इसमें विभिन्न पदार्थों की विविधता को भंग करने की क्षमता होती है, वेरी गुड। इसका घनत्व अधिकतम 100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, वेरी गुड। जल पदार्थों की तीनों अवस्था में पाया जाता है, solid, liquid, gas, very good. बताओ सर कैसे? आयुषी पवार कहाँ हो? देखो तेलंगाना ये रहा, हैदराबाद ये रहा, ठीक है, ये गए अपन वलसाड, ये डायरेक्शन कौन सी है? North west. Direction क्या है? नॉर्थ वेस्ट है। ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है। तो ये डायरेक्शन देख रहा हूं, ये क्या है? नॉर्थ वेस्ट, ऐसे। तो very good, answer to this question will be C गलत है, ठीक है। जल का अधिकतम घनत्व कितने पे होता है? 4 डिग्री सेंटीग्रेड पे होता है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे नहीं होता, ठीक है। तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड पे होता है। नेक्स्ट थिंग is, वे चित्र जो एक कहानी को चित्रित करते हैं जिसमें केवल प्राकृतिक रंगों का उपयोग किया जाता है, चित्रों को चित्रकाठी कहा जाता है। पेंटिंग संबंधित है कहां से? महाराष्ट्र, राजस्थान, आंध्र प्रदेश या कश्मीर? तो कहां के चित्र होते हैं? गुजरात लोहड़ी, केरल ओनम। हाँ वेरी गुड, गुजरात में लोहड़ी नहीं बनाई जाती, पंजाब की है Lohri. Very good very good very good. Answer to this question will be Maharashtra, ठीक है, महाराष्ट्र। आंध्र प्रदेश में क्या मिलेगा? कलमकारी मिलेगी, ठीक है। चित्रकारी में कौन सी मिलेगी? कलमकारी मिलेगी, ठीक है। तो A will be the right answer. Next thing is, उन आदिवासी समूह को पहचान करें जो भारत के हिमाचल प्रदेश में आओ पाई जाती है। संथाली, गद्दी, गोंड, सहरिया।
बिहार में मधुबनी, वेरी गुड। तो उन आदिवासियों की पहचान करें जो कि आपके बेसिकली हिमाचल में पाए जाते। तो 27th का क्या हो जाएगा? Very good very good very good very good. गद्दी, बैठूंगा मैं किस पे? गद्दी पे, ठीक है। चलो चल संथाली झारखंड में मिलती है संथाली, गोंड मिलते छत्तीसगढ़ में, सहरिया मिलते एमपी में। ये झार है, ये छत्ती है, ये एमपी है, ठीक है। सबसे ज्यादा भारत में कौन सी ट्राइब है? सबसे ज्यादा भारत में कौन सी आदिवासी ट्राइब है? भारत में सबसे ज्यादा कौन सी आदिवासी ट्राइब है? सबसे ज्यादा कौन सी आदिवासी ट्राइब है? गोंड, संथाल, सोमो, बोबी, ये कौन सी है? बेबी तो सुना है। Very good Savita Singh Ahirwar, very good Faizan, very good Amrita, very good Mansi, very good Rani, ठीक है। सबसे ज्यादा भारत में कौन सी मिलती है? भील, भील आदिवासी, और भील आदिवासी राजस्थान और एमपी में डोमिनेटेड है, ठीक है। चलो नेक्स्ट थिंग is, कहां गया अगला क्वेश्चन? नेक्स्ट थिंग is, Bharat का सबसे बड़ा रेल मार्ग कौन सा है? कश्मीर से बेंगलुरु, डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी, मिजोरम से गुजरात, महाराष्ट्र से मणिपुर। सबसे बड़ा रेल मार्ग डोडा नहीं है बेटा, डोडा मुंडा सुंडा। आधा नंबर तो दीजिए, आधा नंबर। हाँ कॉपी चेक कर रहे हैं ना हम, आधा नंबर दे तुम्हें। चलो very good. Answer to this question will be, Bharat का सबसे लंबा जो रेल मार्ग है वो है डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी, और इसके लिए जो ट्रेन चलती है उस ट्रेन का नाम क्या है? उस ट्रेन का नाम क्या है जो कि सबसे बड़ा रेल रूट कवर करती है भारत का? ट्रेन का नाम क्या है? ट्रेन का नाम हिंट दे देता हूं, exampur में भी उस नाम का एक व्यक्ति है, ठीक है। Very good very good very good very good, ठीक है, very good. Vivek Express, Vivek Express, ठीक है। तो answer to this question will be second, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is, अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि पक्षी अलग अलग तरह के घोंसले बनाते हैं और अपना घोंसला बनाने के लिए अलग अलग जगह चुनते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी पेड़ के तने में अपना घोंसला बनाता है? कठफोड़वा, बारबेट, सनबर्ड या दर्जन पक्षी?
टुन्नू सुपरफास्ट, ये कौन सी है? चलिए, तो जो पेड़ के तने में अपना घोंसला बनाते हैं वो होते हैं बारबेट्स, ठीक है, जिनको हिंदी में बसंत गौरी बोला जाता है। तो हिंदी मीडियम से गुजारिश है कि इंग्लिश के भी नाम याद रख ले, क्योंकि ऐसे भी क्वेश्चन बनते हैं, फिर तुम वहां पर रो नहीं पाओगे, ए हिंदी में तो बताते नहीं हो। तो इसको कहते हैं मजे लेना। इसको क्या कहते हैं? मजे लेना। कुछ दुष्ट आत्माएं हमारी जैसी बैठी रहती है, उनको पता है हिंदी में इसका नाम पता होगा, इंग्लिश में ही हिंदी में लिख देते यूं कर ले बार बैठ। और तुम पढ़ के गए थे बसंत गौरी, तो बसंत गौरी तो तुम्हें दिख ही नहीं रहा है, तो बसंत गौरी तो दिख नहीं रहा है, जे लग रहा है, जे लगा दो, ठीक है। तो इसको कहते हैं मजे लेना, ठीक है। तो बारबेट या बसंत गौरी, ठीक है, या फिर कॉपर स्मिथ, इसका दूसरा नाम जो है वो आपका छेद करके बनाती है, और ये आपका छेद करते हैं कीड़े खाने के लिए। नेक्स्ट थिंग is, एक तरफ अरब सागर वाले तीन राज्यों का समूह, ठीक है, एक तरफ अरब सागर वाले तीन राज्यों का समूह, ठीक है, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, ठीक है, केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, या फिर महाराष्ट्र, केरल, पश्चिम बंगाल। तो देखो आपका ये महाराष्ट्र, ये गुजरात है, ये महाराष्ट्र है, ये गोवा है, ठीक है, ये कर्नाटक है, ये केरल है, ठीक है। तो ये पांच राज्य इस साइड पड़ रहे हैं। तो basically Kerala, Karnataka, Maharashtra, A will be the right answer, ठीक है। आंध्र प्रदेश इस साइड चला जाएगा, उड़ीसा इस साइड चला जाएगा, ठीक है, पश्चिम बंगाल इस तरफ चला जाएगा, ठीक है। तो केवल ए ही इसका सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट थिंग is, कहां गया कहां गया कहां गया, नेक्स्ट थिंग is, ठीक, अगली चीज, those animal whose ears you can see and have dash on their body give birth to the young ones। तो जिनके कान बाहर दिख रहे हैं और बॉडी पे डैश है, क्या है बॉडी पे, ठीक है, वो बच्चे पैदा कर सकते हैं, पंख, बाल, खाल या सभी। नहीं बनाते कटफोड़वा अनुराधा, कटफोड़वा केवल कीड़े खाने के लिए छेद करता है। ओ ओ मेरे पापा की परियो और परो, तुम्हारे पास पंख है, है पंख है तुम्हारे पास? हमारे घर में लल्लन पैदा हुआ तो क्या भाभी उड़ती फिर रही थी? हैं? पापा के परे हो या परी हो, का हो तुम? ऑल बुद्धि तो लगानी नहीं है, ऑल ऑल पहले लगाएंगे। हेयर, तो हमारी त्वचा पे क्या होती है? बाल, बाल होते हैं, ठीक है। एक तो ये हेयर है, एक ये हेयर है, एक ये हेयर है, पूरी बॉडी पे क्या है? हेयर्स है। होठ को छोड़ देना, ठीक है। तो बाल होते हैं, और जिनके पास क्या होते हैं? बाहरी कान होते हैं, दिख रहा है कान, ठीक है। ये इन्हीं को पकड़ के मास्टर झुला देते थे स्कूल वाले, और रामलाल पढ़ के नहीं आया, ठीक है। तो they can give rise to the young ones, ठीक है। Next thing is, at what age usually the male elephant leave the herd? कौन सी एज में आपके नर हाथी छोड़ देते? आर्टिफिशियल तो लगवा सकते हैं, डॉल्फिन के तो दोनों नहीं होते। डॉल्फिन बेटा केस अलग है, ठीक है। फीटल स्टेज में तो उनके पास भी होते हैं, बट शेड ऑफ कर देते हो। उमा शुक्ला, तो वेरी गुड। जब ये आपके क्या हो जाते हैं, 14 से 15 साल के हो जाते हैं, तब ये आपका घोंसला छोड़ देते हैं, घोंसला कह रहा हूं, अपना समूह छोड़ देते हैं, ठीक है। इनमें से कौन सा कथन हाथियों के बारे में गलत है? ठीक है, सॉरी सही है। हाथी बहुत ज्यादा आराम लेते हैं, 3 महीने का हाथी का बच्चा 2 कुंटल का होता है। वयस्क हाथी दिन में 2 कुंटल से ज्यादा खा सकता है। हाथी 8 से 10 घंटे सोता है। बताओ। और सर पेड़ में कीड़ा ना हो तो वो दूसरा पेड़ चूज करेगा भाई, पेड़ में कीड़ा ना हो तो क्या करे। चलो तो very good. The answer to this question में कौन सा स्टेटमेंट सही है इसमें से कि 3 महीने के हाथी के बच्चे का वजन 200 किलो बताया गया है, जो कि 2 कुंटल, ठीक है। तो B will be the right answer. Rest आपके सारे स्टेटमेंट क्या है, गलत है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is, खेजड़ी के बारे में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? This tree mainly found in desert area, grows without much water. Shady tree होता है जिसकी छांव में बच्चे खेलते हैं और लोग इसमें पाइप डाल के इसका पानी पीते हैं। तो कौन सा सही है? ABC सही है, BCD सही है, ACD सही है, ABD सही है। सोता ज्यादा है शायद बेटा, आज 2 से 4 घंटे सोता है, कहाँ ज्यादा सोता है?
चलिए तो देखिए ये जो डी वाला ऑप्शन है ये तो वैसे भी गलत हो गया खेजड़ी के बारे में, क्योंकि ये तो आपका किसके लिए, डेजर्ट ओक के लिए बताया गया, डेजर्ट ओक का फीचर है जो कि ऑस्ट्रेलिया में मिलता है। तो डी जिस जिसमें वो गलत हो जाएगा, इसमें डी है गलत है, इसमें डी है गलत है, इसमें डी है गलत है। Answer to this question will be A, B और सी, तो A will be the right answer. ठीक है, नेक्स्ट थिंग is अगला क्वेश्चन। ठीक है, चंद्र ग्रहण के दौरान निम्नलिखित में से कौन केंद्र में होता है? पृथ्वी, चंद्रमा, सूर्य या कोई नहीं। तो जब चांद पे लगे ग्रहण तो उस टाइम पे कौन बीच में होता है? जब चांद पे लगे ग्रहण तो उस टाइम पे कौन बीच में होता है? ठीक है, तो वेरी गुड। तो जब चांद पे लगे ग्रहण तो पृथ्वी बीच में होती है, सूर्य तो कभी हिलेगा नहीं। सूर्य की प्लेनेटरी पोजीशंस क्या है, फिक्स है। ठीक है, जो तुम बोलते हो सूर्य पश्चिम में पूरब में उगता है, पश्चिम में डूबता है, ये सब फलानी ढिमकानी बात है, it is not reality, ये सब सापेक्ष है। ठीक है, रियलिटी नहीं है। सूर्य ना ही पश्चिम में उगता है, ना ही दक्षिण, सॉरी, ना ही पूरब में उगता है, ना ही पश्चिम में डूबता है। It is due to the rotation of earth. जिस दिन वो हिल गया ना, नचोगे सब, नचो। ठीक है, तो A will be the right answer. केवल आपका पृथ्वी आपकी बीच में आ सकती है या फिर चांद बीच में आ सकता है, सूरज नहीं हिलेगा। भेला क्या है? एक व्यंजन का नाम है, एक लड़की का नाम है, लड़की का नाम है, एक जगह का नाम है, या फिर इनमें से कोई नहीं। भेला क्या है? भेला, भेला एक डिश है। देखो देखो दुष्टों को। Answer to this question will be D. भेला एक तरीके का घर होता है जो कि पढ़ाए है ना एनसीईआरटी, एक एक वर्ड पढ़ाए है ना। भेला किस दिन मनाया जाता है? जिस दिन होता है उरुका। उरुका किस दिन होता है? 14 जनवरी को। क्या है ये? आपका बिहू का पहला दिन है, तो भेला में लगा देंगे आग, बम्बू से बना घर हुआ है। ठीक है, तो answer to this question will be D. Next thing is, bus में यात्रा करते समय बच्चा कष्ट करारे चने, गर्मा गर्म कष्ट करारे चने चने, तो ये चने अच्छे स्रोत होते हैं कार्ब के, वसा के, चारा के, या फिर कोई भी नहीं। सर फिर क्यों बोलते चांद तारों में नजर आए तेरा चेहरा, बावले हो गए और कुछ नहीं है।
अरे भेलपुरी नहीं है, भेला घर है। तो अगर आप किसी बस में गए और वहां पे एक बच्चे चिल्लाते हुए बोला किसके चने, तो ये चने किसके स्रोत है चने, तो answer to this question will be none, क्योंकि चने में प्रोटीन होता है, प्रोटीन, तो प्रोटीन नहीं मिलेगा तो आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, तो D will be the right answer. ठीक है, भारत में सबसे पुराना तेल क्षेत्र डैश क्षेत्र है और डैश में है। तो सबसे पुराना तेल क्षेत्र कौन सा है? पहले आप बेचते थे और क्या, यही तो काम था पहले। तो सनी सर एक बार ट्रेवल कर रहे थे बस में, तो उनको उनका टैलेंट नजर आ गया, उन्होंने पूछा कुछ करते हो, हमने कहा पढ़ा लेते, पढ़ाने में आ गया, वेरी गुड। ठीक है, it is Digboi Assam. ठीक है, असम में टोटल 4 रिफाइनरी है जो कि पूरे भारत में सबसे ज्यादा। ठीक है, और ये आपका नियर अबाउट 1866 में इसको स्थापित किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट थिंग is, हाथी के कितने दांत होते हैं? 16, 18, 26, 28। ठीक है, तो हाथी के कितने दांत होते हैं? ठीक है, 16, 18, 26, 28। हाथी के कितने दांत होते हैं जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। तो वेरी, तो हाथी के टोटल कितने दांत होते हैं? 26 दांत होते हैं। C will be the right answer. Next thing is Bhopal gas त्रासदी डैश का एक उदाहरण है। जैविक आपदा, शारीरिक आपदा, तकनीकी आपदा, रासायनिक आपदा। ठीक है, तो भोपाल गैस त्रासदी किसका उदाहरण है? ठीक है, भोपाल गैस त्रासदी किसका उदाहरण है? भोपाल गैस त्रासदी किसका उदाहरण है? ठीक है, भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? 2 से 3 दिसंबर 1984। ठीक है, किसका उदाहरण है? वेरी गुड, रासायनिक आपदा। कौन कौन सी गैसें निकली थी? कौन कौन सी गैसें निकली थी यूनियन कार्बाइड के प्लांट में? Very good, very good, D, रासायनिक आपदा। कौन कौन सी गैसें निकली थी? कौन कौन सी गैसें निकली थी जल्दी बताओ, कौन सी गैसें थी?
ठीक है, कौन सी गैस थी? एक तो थी मिथाइल आइसोसाइनेट और दूसरी कौन सी थी? दूसरी गैस कौन सी थी? दो गैसें निकली थी, दूसरी कौन सी थी? साइनाइट नहीं बेटा, साइन एट। ठीक है, very good very good, phosgene. दूसरी गैस कौन सी थी? फॉस्जीन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन is, ठीक है, भारत में बाल श्रम को रोकने के लिए बाल श्रम निषेध विनियम अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? 38, 88, 86, 2006। मीथेन नहीं, मीथेन नहीं थी, फॉस्जीन थी, फॉस्जीन। MIC और इसकी सहेलियां, बहुत बढ़िया। चलिए, तो ये कब आया था आपका बाल निषेध श्रम निषेध अधिनियम? 1986 में आया था। 2006 वाला वो चाइल्ड मैरिज पे एक्ट है, ठीक है, वो विवाह पे एक्ट है। कर्क रेखा नहीं गुजरती म्यांमार से, नेपाल से, बांग्लादेश से, चीन से। ठीक है, तो टोटल 17 कंट्री से गुजरती है कर्क रेखा, बट किससे नहीं गुजरती? एशिया में कर्क रेखा किससे नहीं गुजरती? एशिया में कर्क रेखा किससे नहीं गुजरती? सर आज हंसी नहीं आ रही है, हंस नहीं रहे वरना भी तुम लोग रो दोगे। ठीक है, तो वेरी गुड, कर्क रेखा नहीं गुजरती है किससे? बांग्लादेश, सॉरी नेपाल से, नेपाल से कर्क रेखा नहीं गुजरती है कहां से? नेपाल से। ठीक है, तो नेपाल से नहीं गुजरती है कर्क रेखा। ठीक है, तो ये सारे आपके वो राज्य जहां से कर्क रेखा गुजरती है। ठीक है, नेक्स्ट थिंग है, सबसे अधिक कच्चे तेल का उत्पादन किस क्षेत्र में होता है? आपको मैंने बताया है कि सबसे अधिक कच्चा तेल राजस्थान में उत्पादित किया जाता है, बट राजस्थान में वो कौन सी रिफाइनरीज है, ठीक है, जहां से सबसे अधिक कच्चा तेल निकलता है? मंगला, भाग्यम, कामेश्वरी या बागवाला? बताओ। तो सबसे अधिक कच्चा तेल कौन सी से निकलता है? ठीक है, 43 का आंसर is भाग्य, मंगला बेटा, राजस्थान की मंगला रिफाइनरी। ठीक है, तो A will be the right answer. Next thing is, निम्नलिखित में से कौन सा नवीनीकरणीय ऊर्जा का उदाहरण नहीं है, रिन्यूएबल नहीं है? सौर ऊर्जा, हवा, जियोथर्मल या फिर नाभिकीय ऊर्जा। तो कौन सी आपकी रिन्यूएबल नहीं है? सर जी आपको गर्मी लगाई क्या? हाँ जी, रिन्यूएबल कौन सी नहीं है?
तो वेरी गुड, नाभिकीय ऊर्जा is not a renewable energy, ठीक है, ये आपकी नवीनीकरणीय नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा एक जैविक चट्टान है? संगमरमर, कोयला, ग्रेनाइट या स्लेट। ठीक है, तो कौन सी एक ऑर्गेनिक, कौन सी एक जैविक चट्टान है? संगमरमर, कोयला, ठीक है, ग्रेनाइट या स्लेट। ऑर्गेनिक कंटेंट मतलब जिसमें कार्बन हाइड्रोजन देखने को मिलेंगे। तो 45th का क्या हो जाएगा? ठीक है, तो ऑर्गेनिक कंटेंट आपको किसमें देखने को मिलेगी? कोयले में देखने को मिलेगी, क्योंकि ये जीवाश्म से बनते हैं। ठीक है, तो B will be the right answer. ठीक है, लास्ट 5 जल्दी से। निम्नलिखित में से कौन कच्चे तेल पेट्रोलियम का उत्पादन करता है? असम, उड़ीसा, गुजरात, तमिलनाडु, बिहार, बॉम्बे हाई, पश्चिम बंगाल। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है दो बार। चलिए, तो answer to this question will be, देखिए असम में, उड़ीसा में नहीं है, गुजरात में है, तमिलनाडु में नहीं है, बिहार में है, बॉम्बे हाई में है, बॉम्बे हाई में है, पश्चिम बंगाल में नहीं है। तो answer to this question will be, ठीक है, that is C will be the right answer. Bihar, एक minute, B will be the right answer. ठीक है, तो असम में है, उड़ीसा में नहीं है, गुजरात में है, तमिलनाडु में है, बिहार में नहीं है, बॉम्बे हाई में है, बॉम्बे हाई में है, पश्चिम बंगाल में नहीं है। ठीक है, तो B will be the right answer. ठीक है, तो कुछ 7 राज्य है जहां से आपका बेसिकली कच्चे तेल का निर्माण होता है। ठीक है, बी बी बी, अरे B B B B B, C नहीं, बी, बिहार से नहीं होता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट थिंग is, खाना पकाने के लिए गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत कौन सा है? ठीक है, बिजली, सौर, एलपीजी गैस, कोयला। बिहार में कहां है? तो वही तो बोल रहे हैं नहीं है, गुजरात और तमिलनाडु। B will be the right answer. ठीक है, तो खाना पकाने के लिए जो बेसिकली गैर पारंपरिक ऊर्जा, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी है, वो है आपकी क्या? सोलर एनर्जी। ठीक है, गैर पारंपरिक, जिनको हमने नया यूज किया, तो B will be the right answer. ठीक है, लास्ट, थर्ड लास्ट क्वेश्चन, किस राज्य में सर्वाधिक वन्यजीव अभयारण्य है? राजस्थान, एमपी, महाराष्ट्र, केरल। तो सर्वाधिक वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में है? राजस्थान, एमपी, महाराष्ट्र, केरल। 48 का क्या हो जाएगा? वेरी गुड, 48 में आपका सर्वाधिक क्या है? ठीक है, वन्यजीव अभयारण्य। ठीक है, भारत में टिन का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? ठीक है, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड। टिन का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? टिन।
ठीक है, भारत में टिन का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? ठीक है, क्योंकि आपको कांसा बनाना है तो लगेगा क्या? ठीक है, that is bro कोटी, देता सबको गोटी। तो very good, answer to this question will be Chhattisgarh. Homework ये कि आपको कमेंट करके बताना है कॉपर का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा राज्य है। और लास्ट क्वेश्चन आज का, झारखंड के पूर्व में कौन सा राज्य स्थित है? बिहार, छत्तीसगढ़, उड़ीसा या बंगाल? ठीक है, आज का लास्ट क्वेश्चन कि बिहार के, ठीक है, वो सॉरी झारखंड के पूर्व में कौन सा राज्य उपस्थित है? चलिए तो देखो, ये है झारखंड, ठीक है, नॉर्थ में बिहार है, साउथ में उड़ीसा है, पूर्व में क्या है, that is West Bengal, पश्चिम में क्या है, छत्तीसगढ़। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, डी। ठीक है, तो ये थी आपकी आज की क्लास। ठीक है, कल मिलते हैं कुछ नए, नए नहीं, अब तो रिवीजन ही चल रहा है, नए करवाऊंगा तो आत्माएं सूख जाएगी तुम लोगों की। ठीक है, कल मिलते हैं फिर क्वेश्चनों के साथ। ठीक है, टॉप 50 क्वेश्चन करेंगे जल्दी जल्दी। चलो, till then have a nice day, bye bye, good night, take care, thank you. भाई बंद कर दियो।